नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं tata punch का Accomplished Dazzle S R variant। अब ये जो है cng variant है और अपने लाइनअप का भाई टॉप एंड वेरिएंट है। मतलब सीएनजी में अगर देखेंगे तो ये वेरिएंट एकदम टॉप वेरिएंट हो जाता है। तो सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में बात करने वाले हैं इस वेरिएंट के बारे में, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, तो एंड तक बने रहिए। और चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं भाई क्या करना है, बहुत सिंपल है, बिल्कुल आपको सब्सक्राइब बटन प्रेस करना है जो कि बिल्कुल फ्री आपके लिए। तो स्टार्ट करेंगे इसके वॉक अराउंड से, उसके बाद ऑन रोड प्राइसिंग भी देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल की अपन बात कर लेते हैं। तो भाई रोड प्रेजेंस ट्रॉपिकल मिस्ट के साथ भी काफ़ी तगड़ा लग रहा है देखने में। अब आपको ये कलर कैसा लगता है कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। अब सेंटर में अपने को टाटा का लोगो मिल जाता है, पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट में अपने को ग्रिल मिल जाती है। अब दोनों डीआरएल्स को कनेक्ट करती हुई एक अपने को क्रोम लाइन मिल जाती है। अब इस साइड अपन आते हैं तो देखिए यहाँ पे अपने को डीआरएल्स मिल जाते हैं, साइड में टर्न सिग्नल्स, और नीचे साइड अपन देखें तो यहाँ पे प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं लो बीम के लिए, और हाई बीम के लिए रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। बाकी नीचे साइड अपने को फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं, ट्राई एरो का डिज़ाइन अपने को बम्पर में मिल जाता है। अब फ्रंट प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ पे मिल जाते हैं। अब विड्थ की अगर बात करें तो यहाँ पे सत्रह सौ बयालीस एम एम की ओवरऑल विड्थ अपने को मिल जाती है। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं तो देखिए क्रीजेज वगैरह भी काफ़ी बढ़िया अपने को यहाँ पे मिल जाती है, और ए पिलर और बी पिलर पूरा ब्लैकड आउट अपने को मिल जाता है। ऊपर अपने को मिल जाते हैं यहाँ पे रूफ रेल्स, क्योंकि एस आर वेरिएंट में अपने को रूफ रेल्स भी मिलते हैं और साथ में शार्क फिन एंटीना। और देखिए इतना कुछ साइज मिल जाता है अपने को सनरूफ का। अब यहाँ पे सीएनजी के देखिए अपने को स्टिकर्स भी मिल जाते हैं। अब ओ आर वी एम की अगर बात करें तो बॉडी कलर्ड अपने को मिल रहे हैं, टर्न सिग्नल्स भी इंटीग्रेट किए हैं, और ये जो ओ आर वी एम है ना इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, फोल्डेबल का ऑप्शन अपने को क्रिएटिव वेरिएंट में ही मिलता है। अब देखिए साइड प्रोफाइल में अपन जैसे आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पे फ्यूल फिलर कैप अपने को मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 37 लीटर का फ्यूल टैंक अपने को मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो 20 प्लस का यहाँ पे माइलेज है। बाकी फ्यूल लीड भी ओपन करके मैं आपको दिखा दूँ तो देखिए यहाँ पे अपने को पेट्रोल का एक मिल जाता है पॉइंट और दूसरा मिल जाता है सीएनजी फिल कराने के लिए पॉइंट। तो ये दोनों अपने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो चलिए अब साइड प्रोफाइल में अब अपन डायमेंशंस की बात कर लेते हैं तो अंडर 4 मीटर है अपनी पंच। ओवरऑल लेंथ की बात करें तो अड़तीस सौ सत्ताईस एम एम की लेंथ मिल जाती है। विड्थ मैंने बता दिया। व्हील बेस की बात करें तो चौबीस सौ पैंतालीस एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया स्पेस अपने को अंदर भी मिलता है और वो भी जाके अपन चेक करने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो में। बाकी 187 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस अपने को यहाँ पे मिल जाता है। तो चलिए अब रियर प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं तो ऊपर अपने को shark fin antenna, high mount stop lamp मिल जाता है, वोकल फॉर लोकल का स्टिकर यहाँ मिल जाता है, सीएनजी का भी स्टिकर यहाँ दिख रहा है, पंच की बोल्ड बैजिंग मिल जाती है, टाटा के लोगों के नीचे अपने को यहाँ पे मिल जाता है रिवर्स पार्किंग कैमरा, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी अपने को मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर्स और टेल लैम्प्स के सेटअप की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे पूरा एलईडी सेटअप अपने को मिल जाता है। ट्राई एरो में ब्रेक लैम्प से ये टर्न सिग्नल्स और रिवर्स पार्किंग लैंप अपने को नीचे साइड मिल जाता है। अब ये यहीं पे इंटीग्रेट किया हुआ है। अगर इसके नीचे वाला वेरिएंट अपन देखते हैं तो अपने को यहाँ पे रिवर्स पार्किंग लैम्प मिल जाता है। अब रियर प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो देखिए ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ पे मिल जाते हैं।
अब बूट स्पेस ओपन करना है तो देखिए अपने को रिक्वेस्ट सेंसर यहाँ पे मिल जाता है, तो ये रहा। तो रिक्वेस्ट सेंसर, दो लाइट अपने को मिल जाती है, पार्सल ट्रे भी यहाँ पे मिल रहा है। और देखिए बूट स्पेस की बात करें तो नॉर्मल जो पंच आती है अपनी, वहाँ से यहाँ पे अपने को 210 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, क्योंकि नीचे अपने को मिल जाते हैं यहाँ पे सीएनजी टैंक, ये देखिए। और डुअल सिलेंडर की यहाँ पे टेक्नोलॉजी मिल जाती है, जिससे स्पेस भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पे अपने को मिल जाता है। सीएनजी टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे 60 लीटर का सीएनजी टैंक मिल जाता है, मतलब 30-30 लीटर के दो टैंक मिलते हैं। केजी की बात करें तो भाई ये प्रेशर पर डिपेंड करता है अपने फ्यूल पंप के, लगभग 8 से 10 केजी का यहाँ पे गैस भी अपनी आ जाती है। अब माइलेज की बात करें तो लगभग 27 किलोमीटर पर केजी का यहाँ पे माइलेज मिल जाता है सीएनजी में। बाकी देखिए यहाँ पे हुक दिख रहा है, यहाँ पे कैबिन लाइट और एक हुक इधर मिल जाता है जो कि 1 केजी के लोड कैरिंग कैपेसिटी के साथ में। ऊपर अपने को देखिए यहाँ पे क्लैडिंग मिल जाती है और यहाँ से इसको कर देते हैं बंद, तो ये हो गया। तो एक्सटीरियर के अब अपन ने सारे फीचर्स देख लिए, अब चलते हैं इंटीरियर में और देखते हैं इंटीरियर में क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं एस टॉप वेरिएंट में। तो सबसे पहले अपन चाबी की बात कर लेते हैं। तो दोनों के दोनों रिमोट की अपने को मिल रही है। फंक्शंस की बात करें तो lock, unlock, follow me headlamp और बूट अनलॉक करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो चलिए पीछे टाटा का लोगो, अब चलते हैं अपन इंटीरियर में। तो कीलेस एंट्री का ऑप्शन भी यहाँ मिल रहा है, रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। अब डोर पैनल की अगर बात करें तो चारों पावर विंडो के बटन, ओ आर वी हमको एडजस्ट करने के लिए बटन, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल अपने को मिल जाता है। स्पीकर्स की बात करें तो चारों ही डोर में चार स्पीकर्स और दो मिल जाते हैं ट्विटर्स। तो ये है इसके साउंड का सेटअप। अब सीट्स की बात करें तो यहाँ पे अपने को हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन भी मिल रहा है और कुशन कंफर्ट भी भाई सीट का काफ़ी बढ़िया मिलता है, काफ़ी बढ़िया विड्थ यहाँ मिल रही है। एडजस्टेबल अपने को हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं। तो आप चलते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप का बटन, फॉग लैम्प का डोर लॉक करने के लिए और सीएनजी का भी डेडिकेटेड बटन मिल जाता है। तो ये अपन आ गए हैं अभी इंटीरियर में। तो एक बार जो डैशबोर्ड के लुक्स है वो देखिए, तो ऐसे कुछ लुक्स यहाँ पे अपने को मिल जाते हैं। तो स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले कार को। तो यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है। तो देखिए ऐसा कुछ welcome करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, पूरा का पूरा डिजिटल यहाँ पे अपने को मिल रहा है। तो देखिए अब इसको अपन सबसे पहले टीटी को बंद कर देते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे स्टीयरिंग व्हील से। उससे पहले जो नए भाई लोग जुड़े ना भाई, सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दो, बिल्कुल फ्री है आपके लिए, तो दबा दो सब्सक्राइब बटन। भाई क्या सोच रहे हो, इतनी कंजूसी भी अच्छी बात नहीं है। तो यहाँ पे डी कट शेप में स्टीयरिंग व्हील अपने को मिल जाता है, डुअल टोन में अपने को स्टीयरिंग व्हील मिल रहा है, सेंटर में टाटा का लोगो, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स में अपने को यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम और टेलीफोनिक के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। बाकी क्रूज कंट्रोल यहाँ पे मिसिंग रहेगा, मतलब सीएनजी वेरिएंट में भाई क्रूज कंट्रोल अपने को अभी तक नहीं मिला, जबकि ये सीएनजी का टॉप वेरिएंट है। टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ में स्टीयरिंग व्हील अपने को मिल जाता है, लेफ्ट साइड में अपने को वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड में हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं, और ये दोनों फीचर अपने को ऑटोमेटिक मिल जाते हैं। अब क्लस्टर की अगर बात करें तो देखिए लेफ्ट साइड में अपने को टैकोमीटर मिल रहा है, सेंटर में एमआईडी और राइट साइड में अपने को देखिए नीचे फ्यूल गेज मिलता है और ऊपर सीएनजी का गेज अपने को मिल जाता है। अब यहाँ पे देखिए क्या क्या है, ओडोमीटर, यहाँ पे स्पीड दिखाएगा, क्लॉक, और यहाँ पे देखिए ऊपर अपन देखें तो कौन सा गेट ओपन है प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दिखाएगा। अभी सीएनजी मोड में ये ऑन हुई है, देखिए लाइट जल रही है, इसको अपन जैसे ही बंद करते हैं तो यहाँ पे देखिए डिस्टेंस टू एम्प्टी यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ देख रहे हैं रेंज दिखा रहा है और इसको अपन जैसे क्लिक करते हैं तो ट्वेंटी का भाई माइलेज यहाँ पे देख रहे हैं ट्रिप में परफॉर्म किया है इसने। तो ट्रिप ए ट्रिप बी, तो इतने कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। अब सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, हार्मन पावर्ड है और भाई इसकी क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त अपने को मिल जाती है। Android Auto Apple CarPlay connectivity भी यहाँ पे अपने को मिल जाती है, टच रिस्पॉन्स भी काफ़ी बढ़िया है। एसी इवेंट यहाँ पे अपने को एजार्ड का बटन मिल जाता है, डुअल टोन में अपने को यहाँ पे डैशबोर्ड मिलने वाला है। नीचे साइड अपन आते हैं तो यहाँ पे एसी कंट्रोल्स मिल जाते हैं, मैनुअल एसी है। उसके नीचे अपन आते हैं तो ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट, यूएसबी कनेक्टिविटी और एक टाइप सी का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। लेकिन नीचे साइड अपने को यहाँ पे देखिए थोड़ा स्पेस मिल जाता है, फ़ोन वगैरह अपन रख सकते हैं। फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स अपने को मिल जाता है। रिवर्स कैमरे की क्वालिटी की अगर बात करें तो ये देखिए ऐसे कुछ क्वालिटी यहाँ मिल जाती है और ये जो है बिल्कुल अडेप्टिव गाइडलाइन के साथ में भी आता है, तो ये काफ़ी बढ़िया है। बाकी पीछे साइड अपने को यहाँ पे देखिए एक और चार्जिंग सॉकेट मिल रहा है टाइप ए का। बाकी हैंड ब्रेक, यहाँ पे cup holder, dedicated arm rest भी मिल जाता है, दोनों ही सीट में अपने को मिलते हैं स्प्लिट फॉर्म में। बाकी ग्लव बॉक्स की अगर बात करें तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे साइज़ मिल रहा है और डेडिकेटेड लाइट भी अपने को यहाँ पे मिल जाती है। तो चलिए अब ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे अपने को टिकट होल्डर, सेंटर में I R V M मिल जाता है जो डे एंड नाइट अपन मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। कैबिन लाइट, यहाँ पे अपने को सनरूफ का कंट्रोल मिल जाता है। और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर, तो सनरूफ को ओपन कर लेते हैं तो सिंगल क्लिक में, बिल्कुल ये सिंगल क्लिक में ओपन भी हो जाता है और काफ़ी वाइड ओपनिंग यहाँ पे अपने को मिल जाती है। बाकी सिंगल क्लिक में ये बंद भी हो जाता है, तो भाई काफ़ी ईजी है। तो फीचर्स काफ़ी बढ़िया अपने को यहाँ पे मिल रहे हैं। अब सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो फ्रंट में अपने को दो एयरबैग्स मिल जाते हैं, A B S E B D के साथ में यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल और हिल स्टार्ट असिस्ट जैसे तमाम सेफ्टी फीचर भी मिलने वाले हैं, तो ये काफ़ी बढ़िया है। बाकी सीट के कंफर्ट की बात करें तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे अंडर थाई सपोर्ट मिल रहा है और कुशन भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है पंच की सीट्स में। तो चलिए अब चलते हैं रियर सीट में और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। तो यहाँ से इसको कर देते हैं। रियर डोर पैनल की बात करें तो यहाँ पे अपने को पावर विंडो का बटन, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल अपने को मिल जाता है। अब सीट्स की बात करें तो three point seat belt with alert अपने को यहाँ पे मिल रहा है, साथ में आइसोफिक्स माउंट भी मिल जाते हैं। बाकी जो हेडरेस्ट है अपने को फिक्स्ड मिल जाते हैं। तो बैठ के अपन स्पेस चेक कर लेते हैं। तो ये अपन आ गए हैं अभी रियर सीट में। मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है, सीट अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है। तो देखिए भाई लेग रूम तो बड़ा ज़बरदस्त यहाँ पे अपने को मिल जाता है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो वो भी काफ़ी बढ़िया मिल रहा है, मतलब स्पेस और कंफर्ट तो काफ़ी बढ़िया यहाँ अपने को मिलने वाला है। बाकी तीन पैसेंजर यहाँ इजीली बैठ जाएंगे, उसका भी कोई इशू नहीं है।
और नीचे हम्प बिल्कुल भाई ना के बराबर मिलता है, एकदम फ्लैट फ्लोर मिलने वाला है। बाकी देखिए यहाँ पे थोड़ा सा बम्प अपने को देखने को मिल जाता है क्योंकि सनरूफ का जो ब्लाइंड है ना वो यहाँ पीछे साइड आता है। बाकी जिस साइड अपना हेड आता है ना वहाँ पे देखिए यहाँ पे कर्व दिया हुआ है, तो इसका कोई इशू नहीं है, काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पे डिज़ाइन किया हुआ है। यहाँ पे एक हुक दिख रहा है और एक इस साइड मिल जाता है, मतलब दोनों साइड अपने को हुक मिल रहे हैं। तो चलिए स्पेस कंफर्ट काफ़ी बढ़िया यहाँ पे मिल रहा है। तो अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। तो एक बार मैं आपको बाहर से भी दिखा देता हूँ इसका जो कर्व है। तो देखिए यहाँ से ये कर्व दिया हुआ था, हेडरूम में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली अपने को। तो ये है Tata Punch का 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन। अब पावर की बात करें तो यहाँ पे सीएनजी के साथ में तो थोड़ा सा डिफरेंस अपने को मिल जाता है। यहाँ पे अपने को बहत्तर बी एच पी के साथ में 103 एन एम का टॉर्क मिल जाता है। तो पावर, परफॉर्मेंस और माइलेज का काफ़ी बढ़िया कॉम्बिनेशन अपने को इस इंजन में मिल जाता है। A B S E B D की यहाँ पे अपने को यूनिट मिल जाती है, ऊपर अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है N V H level control करने के लिए। तो ये था अपने पास Tata Punch का Accomplished Dazzle S R variant C N G model था ये। तो फीचर्स आपने देखे भाई एक से बढ़कर एक यहाँ पे मिल रहे हैं और मुझे लगता है सारे जो डाउट्स हैं ना अब आपके क्लियर हो गए होंगे। अब बात कर लेते हैं मेन मुद्दे की, जो कि है इसकी प्राइसिंग। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये 9,84,000 में आ जाती है। On Road Price की बात करें तो लगभग 11,29,000 में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी है कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।